जिहां दोस्तों अगर आप Realme 3 Pro खरीदना चाते हैं वो भी पहली सेल में तो आज माधव सेट ने ये ट्वीट किया कि एक Blind Order Process शुरू किया जाएगा जिसके तहर आपको Option मिलेगी कि आप पहली सेल में Realme 3 Pro आरपास के द्वारा खरीद सकें जिहां दोस्तों इस वीडियो में हम यही कवर करेंगे क्या है ये Blind Order Process और किन चीजों की Knowledge आपको ज़रूरी होनी चाहिए इसमें Entry लेने के लिए मेरा नाम हरजोत है आप देख रहे हैं For the Love of Gadgets इस वीडियो में हम हर डीटेल कवर करेंगे आरपास के रिगार्डिंग चाहे वो FAQs हो या Links हो या फिर आपको क्या-क्या Apps चाहिए तो स्टार्ट करते हैं वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और बेल आइकॉन को जरूर हिट कीजेगा ताकि आपको नए अपडेट्स और वीडियो मिलती रहे हैं कॉमेंट कीजेगा अपने सुझाब दीजेगा और कोई फीडबेक हो तो वो भी बताएगा तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को तो दोस्तों अगर आप एक blind order race करना चाहते हैं तो यह mandatory है कि आप Realme community पे as a user registered है अगर आप नहीं हैं तो सबसे पहले अपनी एक user ID बनाएए और यह आप या तो online जाके कर सकते हैं या आप simply Realme का community app download करके कर सकते हैं जिसका link हमने अपनी description में तिया हूँ है तो यह एक important step रहेगा और मैं एक होँगा कि आप पड़ापट इसे follow कर लें और complete कर लें ताकि जब यह online process शुरू हो blind order race करने का तो आपको wait ना करना पड़े तो यह था हमारा step number one अब हम चलते हैं कि process क्या है जिसके लिए मैंने already एक pre-recorded session ready कर लिया है आप का और मैं आपको explain करता हूँ कि आपको क्या steps follow करने और हम FAQs भी देखेंगे तो चलिए अगले step की और चलते हैं So friends, सबसे पहले हम community app में जाएंगे Community app में जाने के बाद हम उस thread पे click करेंगे जो कहता है place realme 3 pro blind order जियां दोस्तो आप 19 April को यह blind order place कर सकते हैं और यह blind order show करता है कि आप brand को trust करते हैं और product को लेके confident हैं और अपने आपको register करना चाहते हैं इस product को खरीदने के लिए पहली sale में जियां दोस्तो अब आगे देखते हैं कुछ और instructions कुछ चीज हैं जो और आपको note करनी पड़ेंगी वो यह सबसे पहले आपको link दिया गया है जहां पे जाके आप 19 तारीक को अपने आपको register कर सकते हैं उसके लिए आपको realme की ID बनानी पड़ेगी realme community पे अगर आप successful होते हैं registration में आपको rpass मिलेगा जो आपके account में डाल दिया जाएगा realme के और यही pass आप use करेंगे पहली sale के दिन पे जो की 22 तारीक को बताई जाएगी कब होगी आईए देखें कुछ FAQs अगर हम FAQs की बात करें तो clear cut mention है कि rpass क्या है rpass basically एक fcode ही है दोस्तों जो Xiaomi देती है हमें realme ने rpass दिया है जिसके तुरू आप product खरीद सकते हैं अगला point है is rpass valid on any smartphone दोस्तों यह बहुत interesting point है और बहुत important point है मैं चाहूंगा आप इसको ध्यान से समझे और यह point इसको unique बनाता है fcode से जिहां दोस्तों जहां तक fcode की बात है हम fcode को यूज करके particular variant ही खरीद सकते हैं for example Xiaomi ने Redmi Note 7 Pro के launch पे 4GB वाला fcode दिया लेकिन अगर आपके पास realme 3 Pro का fcode है आप कोई भी color कोई भी variant RAM size खरीद सकते हैं वहाँ पे कोई भी condition applicable नहीं रहेगी जो की बहुत बढ़िया है अगला point does rpass has validity और does rpass have validity जिहां दोस्तों yes एक validity दी जाएगी जैसे Xiaomi ने अपने fcode पे दी हो सकता ये 2 महिने तक valid हो या 2 हफते तक valid हो या 1 महिने तक valid हो वो आपको जब rpass मिलेगा उसमें ही पता चलेगा अगली चीज़ तो दोस्तों इसका clear cut answer है नहीं आपको एक authority मिल जाएगी एक advantage मिल जाएगी product खरीदने की कोई discount मत expect कीजेगा अगला पांचवा point हमारा how can I get rpass तो generally you can get this on realme community contest social handle giveaways realme.com etc या दोस्तों यही forums हैं जहां पे आपको rpass मिल पाएगा अगले point की तरफ चलते हैं जो की हमारा है point number 6 is rpass valid on other online platform like flipkart and amazon तो दोस्तों इसका answer है नहीं आप सिरफ rpass को realme पर ही use कर सकते हैं as in realme.com पर साथवा point रहेगा कि क्या हम cash on delivery place कर सकते हैं using rpass तो दोस्तों इसका answer है yes हाँ हम cash on delivery order place कर सकते हैं rpass को use करके लेकिन ये भी फिर again realme.com पर ही आठवाँ FAQ है कि क्या हम अपना rpass share कर सकते हैं जिहां दोस्तों इसका answer है yes पैसा आना चाहिए दोस्तों चाहिए आपके पापा करेदें मम्मी करेदें फोन बिक्वा दिजब बस तो दोस्तों ये थे हमारे FAQs आएए एक बारी उस link पर भी क्लिक करके देख लेते हैं जिसके थुरू हम registration initiate करेंगे मैं back button पर क्लिक करूँगा और फिर हम पहुंचेंगे उस link की तरफ जिससे हम अपने आपको register करेंगे black order sale के लिए valid होने के लिए आप देख सकते हैं जहां पर लिखा है how to place realme 3 pro blind order उसी के नीचे सबसे पहला point दिया है visit this link जहां दोस्तों यही वो link है जिसको आपने use करना है midnight 19th April से अपने आपको register करने के लिए realme 3 pro की पहली sale में confirm product पाने के लिए जैसे ही आप इस link को click करेंगे यह आपको एक नए page पे ले जाएगा आपको वहाँ पे जाके login करना पड़ेगा but the point is कि क्योंकि अभी यह page active नहीं है अगर हम login भी करते हैं हमें यह option देता है कि आप order place कीजिए अपना rpass यूज़ करके जो कि अभी हमारे पास नहीं है so in a nutshell यह link आपको यूज़ करना पड़ेगा अगर आपको going forward register करना है अपने आपको उस product के लिए या फिर आपको खरीदना है realme 3 pro तो दोस्तो आशा करता हूँ आपको यह process बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा और आप असानी से अब 19 तारीक को blind order place कर सकते हैं अगर आप realme 3 pro पहली sale में खरीदना चाकते हैं या दोस्तो हमने सभी steps को cover किया process समझाया और faqs detail में cover करें जो सबसे अच्छी चीज मुझे इस दोरान लगी वो यह है कि f code और rpass में एक main difference जो की बहुत माइने रखता वो यह है कि आप कोई भी variant चूज कर सकते हैं किसी भी color का आप bind नहीं है कि आपको 4GB version ही मिलेगा वो भी black color का जो कि मुझे सबसे अच्छी चीज लगी बाकि देखते हैं कि कैसा रहता है जब यह start होगा क्योंकि एक one time experience है और मैं कहूं तो first time experience रहेगा हम लोग का RPass को लेके but I think मादव सेट has always surprised his audience so इस बार भी वो surprise करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही कोई query हो तो ज़रूर बताईएगा comment कीजेगा अपने सुझाब दीजेगा चैनल को subscribe कीजे बेल आइकॉन को हिट कीजे वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे और हाँ subscriber base बढ़ाने में हमारी help कीजे यह हमें motivate करता है once again मेरा नाम हर्जोथ है आप देख रहे हैं for the love of gadgets जैहिन नमस्कार